अमरोहा जनपद के रहरा थाना क्षेत्र से एक नाबालिग बच्ची का अपहरण करके भाग रहे बदमाश धीरज उर्फ इमरान खान को पुलिस ने एसओजी टीम के साथ मुठभेड़ के बाद पैर में गोली मारकर गिरफ्तार किया था, जिसको जिला अस्पताल में भर्ती कराया था। पुलिस को चकमा देकर जिला अस्पताल से आरोपी बदमाश फरार हो गया था। इस मामले में एसपी अमरोहा आदित्य ने बड़ी कार्रवाई करते हुए एक दारोगा सहित चार पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया था और इस मामले में पुलिस की टीमों को बदमाश को पकड़ने के लिए लगाया गया था। 24 घंटे से भी कम समय के अंदर डिडोली कोतवाली पुलिस ने मुखबिर से मिली सूचना के आधार पर फरार इनामी बदमाश धीरज और इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बाद पुलिस अधिकारियों ने राहत की सांस ली है।